YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
REWARI GANGRAPE मामले पर AAM ADMI PARTY के प्रदेश अध्यक्ष NAVIN JAIHIND ने विवादित बयान दे डाला। उन्होंने सरकार के द्वारा पीड़ित परिवार को दो लाख रुपए देने की बात पर कड़ी निंदा की है। उन्होंने ये कहा कि रेवाड़ी की बेटी की इज्जत की कीमत सरकार ने दो लाख रुपए लगाई। बीजेपी के नेता दस लोगों से कुकर्म करवाएं और बीस लाख रुपए हमसे पाए। जयहिंद ने यह भी कहा कि पीड़िता को मुआवजा नहीं, न्याय मिलना चाहिए। अभी तक पुलिस आरोपियों को गिरफ्तार नहीं कर पाई है। उन्होंने ये भी कहा कि प्रदेश में कोरवों की सरकार है और हर रोज यहां पर बेटियों का चीरहरण हो रहा है और सीएम खट्टर इसमें धृतराष्ट्र की भूमिका निभा रहे हैं।
जो घटना हुई है बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है और जो इसमें मुख्यमंत्री का और सरकार का जो रवैया है वो और ही ज्यादा दुर्भाग्यपूर्ण है। जिस तरह से परिवार को दो लाख रुपए का चेक दिया गया वो पूरी तरह से ये दिखाता है कि क्या दो लाख रुपए इज्जत है क्या एक लड़की की। हम ये कहना चाहते हैं कि भाई जब उसका परिवार ये कह रहा है कि न्याय मिलना चाहिए, तुरंत गिरफ्तारी हो सभी दोषियों की, और दो लाख रुपए का चेक लेके पहुंच गए। अरे भाई दो लाख रुपए की अगर आप लगा रहे हो तो बीजेपी का कोई भी नेता, बीजेपी के नेता दस लोगों से कुकर्म करवाएं, बीस लाख रुपए हम देंगे उनको। अरे बी-, मतलब पूरे हरियाणा के अंदर राक्षस राज आ गया है, रोज चीरहरण हो रहे हैं, कोरवों की सरकार की तरह ये सरकार काम कर रही है और इसे साफ दिख रहा है कि हरियाणा के अंदर महिलाएं सुरक्षित नहीं है। और अगर ये पूरी की पूरी जिम्मेदारी किसी की है, ये मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी की है, उनको संज्ञान लेना चाहिए। वो पत्रकारों से बात तक नहीं कर पाते, वो सफाई की बात कर रहे हैं। अरे पहले रेपिस्टों की सफाई करो ना, ये जो सफाई का ड्रामा आप कर रहे हो, हरियाणा के अंदर माता बहनों की इज्जत सुरक्षित नहीं है और अगर आप ये सुनिश्चित नहीं कर पा रहे हैं कि वो सुरक्षित माहौल में रहें, आपको कोई अधिकार नहीं है इस सरकार में रहने का।